तो ये हमारा पूरा आइटम मिक्स हो गया है। अब इसको हम कबाब की शेप में बनाएंगे। तेरी मम्मी बहुत चूरन बाज है, तेरे को नहीं मालूम, बहुत चूरन बाज है तेरी मम्मी, रहने दे।
पता नहीं, मैं तो पहली बार देख रही हूँ। क्यों?
तो इसको रुकैया काट के दिखाएंगे कैसा बना है ये। तो चाकू से काटेंगे तो
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो आज हमारे घर पे बनने जा रहा है रमज़ान का स्पेशल ऑनियन अंडा कबाब। तो कबाब में लगने वाले इंग्रेडिएंट मैं आपको बताता हूँ। तो इसमें लगेगा अंडा, ये ऑनियन, ये सॉल्ट और ये जिंजर गार्लिक पेस्ट और ये है बेसन और ये है धनिया और मिर्ची। तो ये सेक्शन मम्मी आपको बताएंगी क्योंकि मेरे को इनका नाम नहीं पता। तो मम्मी बताओ।
ये है कुटी मिर्चा, ये है गरम मसाला, ये जीरा पाउडर, ये चाट मसाला।
ओके, तो ये सारे इंग्रेडिएंट लगने वाले हैं ऑनियन अंडा कबाब बनाने के लिए। तो चलो बनाते हैं। तो अंडे को हमने पहले से ही उबाल लिया है, तो अभी हम इसका पीस काटेंगे।
तो अंडे को चार टुकड़े में करोगे ना?
हाँ,
हाँ, 4 टुकड़े में।
हाँ, एक अंडे को चार टुकड़ा करना।
वाह,
अभी से आधा और।
इसका आधा,
ये
इसका भी आधा करो। तो कांदे में हम सबसे पहले डालेंगे नमक।
नमक डाल के इसको मिला के
हाँ, नमक डाल के इसको मिलाएंगे। और शायद से मम्मी ने ये रेसिपी पहले भी कहीं खाई होगी या फिर बनाई होगी, देखी होगी, तो उनको ये रेसिपी याद आई है, लेकिन मेरे को पता नहीं, मैं तो पहली बार देख रही हूँ।
तेरी मम्मी बहुत चूरन बाज है, तेरे को नहीं मालूम, बहुत चूरन बाज है तेरी मम्मी, रहने दे।
क्यों?
हाँ, तो कुछ तेरे समझ में नहीं आएगा, जान दे। हाँ,
तो नमक डालने के बाद हम इसके अंदर अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। तो पेस्ट डालने के बाद अब इसके अंदर सारे मसाले डालेंगे।
धनिया मिर्ची डालेंगे।
हाँ, और अब इसके अंदर धनिया डालेंगे, फिर उसके बाद मिर्ची
हाँ,
और अब बेसन डालेंगे।
बेसन आप अपने हिसाब से डालिए, फिर मिक्स करेंगे। नहीं, मिक्स करके देख लेते हैं।
नहीं, बस मिक्स करेंगे तो हो जाएगा।
तो ये हमारा पूरा आइटम मिक्स हो गया है।
हम लोग
अब इसको हम कबाब की शेप में बनाएंगे
इसको लंबा करना है,
और इसके अंदर रखना है उबला हुआ अंडा।
अंडा, एग
एग
इसको रख के इसको गोल गोल कबाब बना लेना है।
इसको रख के इसको गोल गोल कबाब बना देना है।
तो इस तरीके से कबाब बनाना देखो। तो दोस्तों जब तक कबाब बन रहा है हम तब तक नमाज़ पढ़ के आ जाते हैं, क्योंकि असर का वक्त हो गया है। चलो Sadim. तो दोस्तों हमने नमाज़ पढ़ के आ गए। तेल भी गर्म है क्या?
स्लो पे रखिए, बंद कर दूं?
हाँ चलो चलो फिर चलो, तुम तो अफसारी काटने लगे। चलो चलो, फ्रूट काटेगा ना अभी Sadim काटेगा।
फ्रूट्स काटनी है हमने, फ्रूट्स काट।
चलो तुम चलो,
हाँ तुम चलो, मैं काट दूंगा।
तुम फ्रूट काट लो, हम लोग जब तक ये कबाब को तल लेते हैं।
एक मिनट मैं भी देखूंगा कैसे तलते हैं।
ए देखो ये भी देखेंगे, चलो देखो, चलो
छीलते छीलते देखूंगा ना।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
और डालो, एक एक मत डाला करो तुम, दो तीन डालो।
ओ भाई साहब,
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
<laughs> Sadim देख रहा है कैसे चल रहा है। तो चल गया हमारा ये इसका शेप थोड़ा गड़बड़ हो गया।
ये देखिए इसका शेप थोड़ा
इसका शेप क्यों गड़बड़ हुआ मैं बताऊँगा आप लोग को बाद में, थोड़ा हमसे गलती हो गई है।
बाद में मेरे से।
हाँ वो बताऊँगा क्या गलती हो गई है। तो दोस्तों Onion Egg Kabab इनका तैयार हो गया, लेकिन इसमें थोड़ा मिस्टेक हो गया, आप लोग को बता दूँ मैं।
हाँ कबाब
इन्होंने जो कांदा मतलब प्याज को जो काटा ना, उसमें प्याज को धुल लिया, तो उसकी वजह से ना प्याज गीला हो गया ज़्यादा। तो ये कबाब की तरह तो है, लेकिन ये एकदम राउंड राउंड मतलब एकदम गोल नहीं बन पाया, थोड़ा पकौड़ा ऐसा हो गया, बस ये गलती हो गई।
पकौड़ा बन गया पूरा।
तो आप लोग जब बनाओगे तो प्याज को धुलना मत, प्याज तो वैसे भी गीला होता है, उसमें नमक डालने के बाद और पानी हो जाता है, तो थोड़ा सूखा रहना चाहिए। तो बस ये मिस्टेक हो गया, बाकी बन गया है। तो इसको रुकैया काट के दिखाएंगे कैसा बना है ये। तो चाकू से काटेंगे तो ये दिख तो रहा है काफ़ी खूबसूरत यार अंडा कबाब।
तो थोड़ा सा ये
अब अजान होने वाली है मगरिब की, खा के देखेंगे बताएंगे कैसा है। और इसके साथ में आज वेज पकौड़ा भी बनाई है रुकैया ने, और अजान भी हो रही। चलो रोज़ा खोलो, कैसी है?
मैंने सोचा नहीं था इतना अच्छा बना,
हाँ बन गया, चलो अच्छा तो लगा कम से कम। बस खाली आप लोग प्याज में पानी मत डालना बस, बाकी अच्छा बना है।
ले।
वरना वो पूरा कबाब का शेप देगा।
अब मारिया खा के बताएगी कैसा है, अच्छा नहीं लगा ना?
हाँ ठीक है ठीक है,
तो आप ये ऑनियन अंडा कबाब रेसिपी ट्राई कर सकते हो। तो कौन कौन ट्राई करेगा, कौन कौन बनाएगा, हमें कमेंट करके जरूर बताना। जो भी बनाएगा वो कमेंट जरूर करना कि हमने बनाया सही बने कि नहीं। तो आज की वीडियो एंड करते हैं, अब मिलते हैं अगली बार हम कोई नई रेसिपी के साथ। इस वीडियो को एंड करते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कमेंट शेयर करो। Thank you, bye.
Bye.